दोस्तो नमस्कार मैं डॉक्टर संतोष कुमार स्वागत करता हूँ आपका मेरे यूट्यूब चैनल बी हेल्दी में दोस्तो आज मैं आपके आपको क्लीन जेल क्रीम के बारे में बताने जा रहा हूँ इसका रिब्यू करने जा रहा हूँ बहुत सारे लोगों ने मुझसे इसके बारे में पूछा था बहुत दिनों से पूछ रहे हैं लेकिन मुझे समय नहीं मिल पाता था इसक्रीम के बारे में रिब्यू करने के लिए तो दोस्तो चलिए शुरू करता हूँ आपको इसके बारे में बताने का शिल्सला दोस्तो सब सबसे पहले मैं एक चीज आपको बता देना चाहूंगा कि हैल्स से रिलेटेड एस्कीन प्रोब्लम से रिलेटेड बहुत सरे कमेंट मुझे मिल रहे हैं आपके द्वारा और सभी कमेंटों को एकदम से जवाब देना मेरे लिए बहुत ही भारी पर रहा है एक दिन में मैं उन दीजिए जरूर डिपलाई करूंगा और करता भी हूँ यह आपको पता है दोस्तों चलिए मैं आपको इस क्लिंजल क्रीम के बारे में बता देता हूं दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यह क्लिंजल क्रीम है यह एस्ट्रो लैप्स लिमिटेड दुवारा बनाया हुआ है और जहां तक इसकी प्राइसिंग का सवाल है 118 रूपे की प्राइसिंग है और इससे रिलेटेड में एंड में इस वीडियो के एंड में आपको बताूंगा कि इस प्राइसिंग को ले करके खुलाशा करूंगा जो आपके लिए फायदा मन होगा तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें जिससे कि आपको सारी जनकारी आसानी से मिल सकें दोस्तों आप मैंसे बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनोंने अभी तक मेरे चैनल को सब लाइक नहीं करते हैं प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे वीडियो को जरूर लाइक करें जिससे हमारे जो चैनल होता है उसका रेपुटेशन बढ़ता है दोस्तों मैं केवाल आपसे यही एक रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को लाइक करना ना क्रीम है जो मैंनली एकने पिम्पल्स और जो स्कीन में बैक्ट्रियल इंफैक्षन हो जाते हैं उसके लिए होता है बैक्ट्रियल इंफैक्शन के बारे में मैं कुछ आपको बतादेना चाहोंगा Florida जो रहष आट्स्कीन में जो रहाशा जाते हैं, फुंसिया हो जाती हैं जिनमें खुजली होती है, वो एक तरह के bacterial infection होते हैं और एक ने pimples के बारे में आप तो जानती ही हैं, आप तो भुईकत भूगी हैं, तो दोस्तों इस क्लिंजिल क्रीम में जो mainly salt है जो इसमें मेडिसीन हैं, उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, जो है कलिंडामाइसिन फोसफेट और निकोटीनामाइड, ये दो मेडिसीन के मिलने से ये बना हुआ है, इसमें दो तरह के साल्ट हैं और जिनका इस्तमाल एकने पिंपल्स के लिए किया जाता है, दोस्तो, clean gel cream एक टोपिकल treatment करता है, एकने और pimples का, इसका इस्तमाल आप अपने skin पे जो pimples हैं या दाने हैं जो मुहासे हो जाते हैं, उसी जगह पे इसका इस्तमाल आप कर सकते हैं, पूरे skin पे इसका इस्तमाल नहीं करना चाहिए, और ज़्यारा दिन तक नहीं करना वीडियोज में जो इसकीन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के उपर होते हैं मैं बताता हूं कि जो भी बिमारियां या प्रॉब्लम्स हमारे स्कीन में होती हैं उसके बहुत सरे कारण होते हैं और केवल कोई भी क्रीम लगा लेने से वो प्रॉब्लम्स नहीं जाते हैं हमें एक् सकते हैं दूर भागा सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इस अससे क्रीम के साहभा से आपको कुछ ऐसं टिपस बहुत अगर इस क्रीम के यूज के साहँ करते हैं तो आप एकने फ्री फ्री ठरी घी आपका स्की老 जो है गलो करने लग जाएगा दाग धबों से रहित हो जाएगा क्यूंकि एक्नेस सही सुरुआत होता है किमपल सही सुरुआत होता है दाग घब बनने का सिंसलंग चेहरे पर जो गड़े हो जाते हैं बहुत सारसे कमेंट्स मैं लोग मुझे बता रहे हैं कुछ लोग मेरे साथ WhatsApp पे जूर करके अपने फोटो भी भी भेज रहे हैं मैं उनको सजेस्ट भी कर रहा हूं कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है तो दोस्तो इस क्रीम के साथ साथ आपको कुछ खाने पीने की साउधानिया रखनी पड़ेगी कुछ इसके साथ मैं मैडिसिन सजेस्ट करूंगा उसको आपको लेनी पड़ेगी जिससे की आप इसके रिलेटर उसको खतम करें तो दोस्तों आप इस क्रीम का इस्तेमाल सुबह साम अपने चेहरे को साफ़ पानी से साफ करके सुबह साम आ लगा सकते हैं जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, जहां जहां भी दाने हो रहे हैं, पिंबल्स हो रहे हैं, वहां वहां ही स्क्रीम को जादा लगाना है, बाकी जगा पर ना भी लगाएंगे, फिर भी चलेगा, केहरे का मतलब है कि जहां पे infection है वहीं पे इसका इस्तमाल करना है इससे बहुत ही जल्दी आपको फायदा मिलेगा वैसे ही रात में भी आपको चेहरा साफ करके ही लगाना है अगर आपका चेहरा oily है ज्यादा तेल आपके skin से निकलता है तो आप दिन भर में कम से कम 3-4 बार अपने चेहरे को साफ पानी से धोते रहें जब भी आप बाहर से आएं तो skin को चेहरे को साफ करना न भूले और दोस्तों इसके साथ ही एक बात और ध्यान देने वाली है कि जब भी आप चेहरा धोते हैं तो किसी साफ कपरे से ही अपने चेहरे को पूछे किसी तॉलिये या रुमाल से अगर पूछ रहे हैं तो वो साफ होना चाहिए यानि एक दो दिन पुराना यूज किया हुआ नहीं होना चाहिए यह भी बहुत ही मैने रखता है स्कीन के प्रोब्लम्स को दूर रखने के लिए दोस्तो आएए अब तो क्या-क्या आपको डाइट में सामिल करना है तो दोस्तो अभी जिस मौसम में आप हैं उस मौसम में जो मौसमी फल मिलते हैं तो उसका आपका इस्तामाल करना चाहिए जिससे कि हमारे सरेन में vitamins, minerals की पूर्थी हो जाये वी एक कारण होता है उसकी कमी के कारण ही हमारे जो pimples और एकने वगरा जो धाइया और चाग जो skin में infection होते हैं वो होते हैं इसको भी आपको लेकर करके चलना होगा वो सब चीजें यूज करनी पड़ेंगी जिससे की आप इसकीन के प्रॉब्लम्स आपको नो हो अगर आपको डाइजेशन की प्रॉब्लम्स है उसको भी आपको क्लियर करना होगा कबजी की शिकायत रहती है डाइजेशन की प्रॉब्लम्स रहती है उसको भी आपको दूर रखना होगा वह आ मार्केट का कोई भी चीज लेते हैं fast food के रूप में या कोई भी चीज लेते हैं तो वो नुक्सान ही करता है फायदा तो कड़ते नहीं ह। दोस्तों उन सब चीजों से आप दूरmile हैं पानी ज्यादा पीने की कोशिस करें ज्यादा से ज्यादा पानी पिए 10-12 गिलाज दिन भर में खाने के अलावा जो हम पानी पीटे हैं वह 10-12 गिलाज तक होना चाहिए दोस्तों इसके साथ ही कुछ medicine मैं आपको बता रहा हूँ जिससे कि आप अपने problems को completely खतम कर पाएंगे दोस्तों अगर इसका इस्तिमाल आप इस तरीके से करते हैं तो काफी हद तक problem से बचे रहा सकते हैं दोस्तों एक हमारे स्रीर में toxin भी होता है toxin जमा होता जाता है जिसके वज़स से भी अमारी जो स्कीन पर problems होते हैं उस toxin को साफ करने के लिए यानि ब्लड के सफाई के लिए blood purifier की जुरूत होती है आप किसी भी कंपनी का blood purifier या तो वो सीरण में हो या capsule में है उसको अप ले सकते हैं आज एक नया आया है T मंत्रा का उसके बारे में मैं रिव्यू करूंगा ब्लड प्यूरिफायर कैपसुल आया है उसका भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं नहीं तो साफी का इस्तिमाल कर सकते हैं इससे क्या होता है कि ब्लड प्यूरिफायर हो जाता है ब्लड साफ हो जाता है खाने पिने में आप बदल बिटामिन आतों में todos मैंतनी हुट फिंपल और वें वह तो इस तरीके से आपको अपनें पन को तुर भगा सकते हैं दोस्तों बहुत सारी लोग पुछ तरह हैं इनसारी कि इनसारी तेयर मांपनी किक true क्त ठीरे घ्लंते शोल्ग कुश्यक्त थिंद लटे कम से कम एक महिने अगर कम है इंफेक्शन तो एक महिने कर लीजिए नहीं तो तीन महिने तक तो आपको करना ही करना है जो क्रीम है उनका इस्तमाल 15-20 दिन एक महिना कर लीजिए अगर उसके बाद आपका पिंपल्स ठीक हो जाता है तो आप इसको छोड़ सकते हैं तरीके इस वीडियो के शुरूर में आपको बताया था कि इस क्रीम के बारे में इसकी प्रैसिंग को ले करके मैं आपको कुछ खुलासा करूंगा है तो दोस्तों हर मेड deform होता है दो तरीके से आता है मार्केट में यह एक इत कल रूप में यह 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 इंगर में कर सकते हैं तो इसकी करते हैं तो वारगेनिंग करते हैं आपको तो दुकांदार से तो आपको यह जो क्रीम है 80, 90 या 70 तक में भी दुकांदार दे सकता है तो इस तरीके से अगर आप वारगेनिंग कर लेते हैं तो आपको कुछ पैसे की भी बचत हो जाएगी इस तरीके तो आज के वीडियो में मैंने आपको किलिंजल क्रीम के बारे मताया जिसका आप इस तरीके से इस्तमाल करके अपने एकने पिंपल्स को हटा सकते हैं, खतम कर सकते हैं, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, जरूर लाइक करें वीडियो वीडियो को और जरू कर लें धन्यवाद मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक बाए